जितनी भी पैरानॉर्मल घटनाओं की कहानियाँ हैं, उनको रोचक बनाने के लिए या तो उनमें थोड़ा बहुत झूठ डाला जाता है या फिर घटनाओं को बढ़ा चढ़ाकर बताया जाता है। लेकिन आज ये जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, इसकी हर बात सच्चाई के बेहद करीब है। एक ऐसी फिल्मी स्क्रिप्ट की कहानी जिसे श्रापित माना जाता है, और ऐसा इसलिए क्योंकि जिस भी एक्टर ने इस कहानी को पढ़ा वो जिंदा नहीं बचा। बेहद रहस्यमयी हालातों में इस स्क्रिप्ट को पढ़ने वाले सभी एक्टर्स की मौत हो गई। आज भी इस स्क्रिप्ट को बंद करके सुरक्षित रखा गया है और किसी को इसे पढ़ने की इजाज़त नहीं है। नमस्कार, मेरा नाम है समित चौधरी और मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ श्रापित स्क्रिप्ट अटुक की कहानी। सन उन्नीस में एक नॉवेल प्रकाशित होता है जिसका नाम था द अनकम्पेरेबल अटुक। ये एक सोशल सटायर यानी सामाजिक व्यंग था, एक कॉमेडी उपन्यास। ये कनाडा के बर्फीले क्षेत्रों में रहने वाले एक आदिवासी की कहानी थी जो अमीर बनना चाहता था। अपनी इसी इच्छा को पूरी करने के लिए एक शहर चला जाता है और वहां जाकर ये कविता लिखना सीखने लगता है। कविता लिखकर ये पैसे कमाना चाहता था। फिर एक दिन इसके दिमाग में ख्याल आता है कि कविता लिखकर जितने पैसे कमाए जा सकते हैं उससे ज़्यादा पैसे व्यवसाय करके कमाए जा सकते हैं। तो फिर ये टोरंटो चला जाता है और अपना व्यवसाय शुरू कर देता है। अमीर बनने की चाहत में तमाम काम करता है और फिर बड़े अजीबोगरीब तरीके से अमीर बन भी जाता है, लेकिन इसका लालच बढ़ता चला जा रहा था। पैसे कमाने की अंधी दौड़ में ये तमाम तरह के गलत काम भी करने लगता है। फिर कहानी के आखिर में पैसों के लिए ये चाकू के एक खेल में शर्त लगाता है और इस शर्त में चाकू लगने की वजह से इसकी मौत हो जाती है। उपन्यास छपने के चौदह साल बाद सन 1977 में ये उपन्यास नॉर्मन जेविसन नाम के एक आदमी के हाथ में जाता है। नॉर्मन जेविसन फिल्मों का डायरेक्टर था। जेविसन ने इस उपन्यास को पढ़ा और उसने जैसे ही इस उपन्यास को पढ़कर ख़त्म किया, उसने फौरन टॉड कैरल नाम के एक स्क्रीन प्ले राइटर को फ़ोन मिला दिया। नॉर्मन जेविसन को लग रहा था कि अगर इस उपन्यास की कहानी में कुछ बदलाव करके एक फिल्म बनाई जाए तो वो फिल्म एक बड़ी हिट बन सकती है। तो नॉर्मन इस स्क्रिप्ट को जैसा रखना चाहता था, उसने टॉड कैरल को बता दिया और टॉड कैरल ने उपन्यास को स्क्रीन प्ले में बदलने का काम शुरू कर दिया। फिल्म के खांचे में ढालकर उपन्यास की कहानी को अब इस तरह बनाया गया था कि कनाडा के बर्फीले क्षेत्रों में अटुक नाम का एक आदिवासी और शिकारी लड़का रहा करता था। दुनिया देखने की इसकी बड़ी चाहत थी। फिर एक दिन इसके गांव में मिसेल रॉस नाम की एक खूबसूरत लड़की आती है। मिसेल रॉस अपने क्रू के साथ एक असाइनमेंट के सिलसिले में इसके गांव आई थी। मिसेल रॉस का काम रियल एस्टेट कंपनी के लिए एक विज्ञापन शूट करना था। तो अपना काम खत्म होने के बाद मिसेल वापस लौट जाती है, लेकिन इतने दिन जब ये मिसेल यहाँ पर रुकी थी तो इस लड़के अटुक को मिसेल से प्यार हो गया था। तो मिसेल जब अपना काम खत्म होने के बाद वापस लौटी तो ये लड़का भी इसके पीछे पीछे न्यूयॉर्क शहर पहुंच जाता है।
न्यूयॉर्क में एक दिन काम तलाश करने जा रहा था, तभी इसने देखा कि एक बच्चा नदी में डूब रहा है। तो अटुक कूद कर जाता है और उस डूबते हुए बच्चे को बचा लाता है। अब जिस बच्चे को इसने डूबने से बचाया था, उसका पिता शहर के सबसे अमीर और ताकतवर लोगों में से एक था और ये वही आदमी था जिसकी रियल एस्टेट कंपनी में मिसेल रॉस काम किया करती थी। ये आदमी अलास्का के जंगलों में एक बड़ा शहर बनाना चाहता था, लेकिन ये उसी जगह पर शहर बनाना चाहता था जहां पर अटुक का गांव था। तो इस आदमी ने अटुक को अपनी कंपनी के विज्ञापन में काम करने के लिए रख लिया। मिसेल रॉस इसी कंपनी में काम किया करती थी, ये बात अटुक को पता चली तो काम करने के लिए फौरन तैयार भी हो गया, लेकिन उसको पता नहीं था कि ये कंपनी कौन सा काम करना चाहती है। फिर आगे जाकर इसको पता चलता है कि इस कंपनी की वजह से इसका गांव और इसके गांव के आसपास का इकोसिस्टम पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। तो अपने गांव को बचाने की लड़ाई लड़ता है। मिसेल भी इसका साथ देती है। कुछ मुश्किलें आती हैं और आखिर में इसका गांव बच जाता है। फिर ये मिसेल से शादी करके अपने गांव में रहने के लिए चला जाता है और फिल्म यहीं पर ख़त्म हो जाती है। डेढ़ दो साल का वक्त लगा था और तमाम बदलाव करने के बाद 1979 में कैरल टॉड ने ये आखिरी स्क्रिप्ट तैयार की और वो इससे बहुत ज़्यादा संतुष्ट था। उसने फिर ये स्क्रिप्ट नॉर्मन जेविसन को भेजी। कैरल टॉड ने इस फिल्म के लीड रोल के लिए जॉन बेलूसी के नाम का सुझाव भी जेविसन को दिया था। जॉन बेलूसी काफ़ी ज़्यादा मशहूर एक्टर था और अपने कॉमेडिक रोलों के लिए जाना जाता था। कैरल टॉड ने जॉन बेलूसी को ही ध्यान में रखकर इस रोल को लिखा भी था और नॉर्मन जेविसन को भी ये सुझाव अच्छा लगा क्योंकि जॉन बेलूसी इस रोल के लिए बिल्कुल ठीक था। तो फिर स्क्रिप्ट को बेलूसी के पास भेजा गया और सन उन्नीस सौ इक्यासी में बेलूसी इस रोल को करने के लिए राजी भी हो गया। जॉन बेलूसी को ये स्क्रिप्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। लेकिन फिर 5 मार्च उन्नीस सौ बयासी को जब बेलूसी का ट्रेनर बिल वॉलेस होटल के उस कमरे में गया जहां पर बेलूसी ठहरा हुआ था, तो इसने बेलूसी को फर्श पर पड़े पाया। बेलूसी का चेहरा नीचे की तरफ था और इसका पूरा शरीर बर्फ जितना ठंडा था। बेलूसी मर चुका था। बेलूसी की उम्र इस समय महज तैंतीस साल थी। ऑटोप्सी के बाद पता चला कि बेलूसी की मौत ड्रग्स का डोज ज़्यादा होने की वजह से हुई थी। कोकेन और हीरोइन का एक बड़ा डोज दिया गया था जो जान जाने की वजह बना था। फिर जांच आगे बढ़ती है और पता चलता है कि कैथलीन एवलिन स्मिथ नाम की एक महिला बेलूसी के साथ वारदात की रात में मौजूद थी। फिर कैथी स्मिथ के बारे में एक बात सामने आती है। ये पता चला कि कैथी स्मिथ एक ड्रग डीलर है और कलाकारों को ड्रग सप्लाई किया करती है। खैर, पुलिस को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी और आखिरकार दो महीने बाद कैथलीन ने खुद ही कबूल कर लिया कि इसने ही डोज तैयार की थी और जॉन बेलूसी को इंजेक्ट करी थी। लेकिन कैथी स्मिथ ने अपने स्टेटमेंट में एक बात कही थी जिस पर उस वक्त तो किसी ने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन आगे आने वाले सालों में इस बात की गहराई सामने आने वाली थी। कैथी ने बताया था कि जब वो डोज तैयार कर रही थी तो उसके अंदर से बड़ी तेज इच्छा हो रही थी कि वो मात्रा को बढ़ा दे। उसे ऐसा लग रहा था जैसे कोई उसे मात्रा बढ़ाने के लिए उकसा रहा हो और अगर वो मात्रा नहीं बढ़ाएगी तो उसके साथ कुछ बहुत बुरा हो सकता है। फिर इसके बाद जो हुआ वो कैथी स्मिथ ने ऐसे किया जैसे वो आधी नींद की अवस्था में हो।
तो इस केस में कैथी स्मिथ को पंद्रह महीने की सजा हुई और जेल से छूटने के बाद इसे कनाडा भेज दिया गया। कनाडा में एक लीगल सेक्रेटरी बन गई और नौजवानों को ड्रग्स से होने वाले नुकसान के बारे में जागरूक करने लगी। तो अब जब फिल्म का लीड एक्टर मर चुका था तो ये स्क्रिप्ट फिर से मार्केट में वापस आ गई थी। 1987 में यूनाइटेड आर्टिस्ट नाम की एक फिल्म बनाने वाली कंपनी ने इस स्क्रिप्ट को खरीद लिया और इसका लीड रोल करने के लिए कॉमेडियन एक्टर सैम किनिसन से बात की गई। किनिसन इस रोल को करने के लिए राजी भी हो गया और अगले साल इस फिल्म पर काम भी शुरू कर दिया गया। लेकिन आठ दिन की ही शूटिंग हो पाई थी कि दिक्कतें आना शुरू हो गई। पहली दिक्कत ये थी कि सैम किनिसन को शराब की बहुत ज़्यादा गहरी आदत थी और ये सेट पर भी देरी से पहुंचा करता था। और दूसरी दिक्कत ये थी कि सैम किनिसन खुद इस कहानी से संतुष्ट नहीं था। इसने अपना खुद का एक राइटर हायर किया था और उससे कहानी में अपने मन मुताबिक बदलाव कराए थे। यह अपने रोल को लंबा करना चाहता था और ऐसे बदलाव करना चाहता था कि फिल्म पूरी तरह से इसके ऊपर ही केंद्रित रहे। तो नौवें दिन ये नई स्क्रिप्ट लेकर सेट पर पहुंचा, लेकिन किनिसन की ये हरकत स्टूडियो के एग्जीक्यूटिव को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। इस हरकत से वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गए और सैम किनिसन को उसी वक्त सेट पर ही फिल्म से निकाल दिया गया। फिर किनिसन ने स्टूडियो के ऊपर केस कर दिया और फिल्म को उन्नीस सौ बानवे तक के लिए रोक दिया गया। किनिसन अब इस फिल्म का हिस्सा तो नहीं था, लेकिन इसका श्राप किनिसन का पीछा नहीं छोड़ने वाला था। किनिसन की उम्र इस समय अड़तीस साल की थी। 10 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे का दिन था। किनिसन अपनी बीवी के साथ अपनी कार में था और नेवाडा की तरफ ड्राइव करते हुए जा रहा था। पीछे एक गाड़ी और थी जिसे किनिसन का दोस्त चला रहा था। किनिसन के दोस्त का भाई भी उस कार में मौजूद था। तो दोनों गाड़ियां सड़क पर दौड़ते हुए चली जा रही थी कि अचानक सामने दूसरी लेन से एक पिकअप ट्रक लहराते हुए इस लेन में आता है और इस ट्रक ने किनिसन की गाड़ी पर सामने से टक्कर मार दी। किनिसन की कार और पिकअप ट्रक दोनों सड़क के किनारे आ गए थे। किनिसन के दोस्त ने पूरी ताकत से ब्रेक दबाकर अपनी गाड़ी रोकी और यह दौड़कर किनिसन की कार तक पहुंचा। इसने देखा कि किनिसन के शरीर पर तो ज़्यादा कोई चोट नहीं आई है और किनिसन खुद ही अपनी गाड़ी से बाहर भी आ गया था। इसकी बीवी को भी थोड़ी बहुत चोट आई थी। किनिसन चलते हुए अपनी गाड़ी से दूर जाने लगा, लेकिन कुछ कदम चलने के बाद ये रुक गया। फिर ये कुछ सेकंड ऐसे सामने देखता रहा जैसे सामने खड़े किसी इंसान को देख रहा हो, लेकिन वहां पर इन लोगों के अलावा और कोई भी मौजूद नहीं था। फिर यह दर्द भरी आवाज़ में बोला कि मैं मरना नहीं चाहता हूँ। ऐसा लग रहा था जैसे किसी अदृश्य इंसान से बात कर रहा हो। फिर इसके बाद इसने एक सवाल किया। इसने पूछा, लेकिन क्यों? तो कुछ सेकंड ऐसे बीते जैसे अदृश्य आदमी की बात सुन रहा हो। फिर इसने कहा, ठीक है, ठीक है। इतना कहने के बाद ये सड़क पर गिर पड़ा। किनिसन के दोस्त ने सांस चेक की तो उसे पता चला कि किनिसन मर चुका है। ऑटोप्सी में बात सामने आई कि मौत की वजह अंदरूनी चोटें थी।
अब जिस ट्रक ने किनिसन की कार को टक्कर मारी थी, उसे एक सत्रह साल का लड़का चला रहा था। तो किनिसन के दोस्त को पहले लगा कि ये लड़का नशे में है, लेकिन बाद में जब इसने गौर किया तो उसे पता चला कि ये लड़का नशे में नहीं था, बल्कि बहकी बहकी बातें कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो आधी बेहोशी में हो या किसी के प्रभाव में हो। तो अब जब किनिसन की मौत की खबर बाहर आई तो लोगों को लगने लगा कि इस स्क्रिप्ट की वजह से ही पहले जॉन बेलूसी और अब किनिसन की मौत हो चुकी है। लेकिन स्टूडियो इस फिल्म को बंद करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं था। स्टूडियो को लग रहा था कि इस फिल्म में ज़रूर कोई खास बात है। और दूसरी बात यह थी कि इन दोनों हादसों की वजह से ये फिल्म बनने से पहले ही काफ़ी ज़्यादा मशहूर हो चुकी थी। तो कुल मिलाकर स्टूडियो को लग रहा था कि अगर ये फिल्म अच्छी बन जाए तो लोग इसे देखने ज़रूर आएंगे। तो किनिसन की मौत होने के छः महीने बाद फिर उन्नीस सौ तिरानबे में यह फिल्म जॉन कैंडी नाम के एक एक्टर के पास भेजी जाती है। कैंडी ने जब इस स्क्रिप्ट को पढ़ा तो उसे भी ये बहुत पसंद आई और कुछ ही दिनों में वो इस रोल को करने के लिए राजी भी हो गया। रोल एक्सेप्ट करने के बाद ये अपनी एक बची हुई फिल्म का काम पूरा करने के लिए मैक्सिको चला गया। लेकिन 4 मार्च उन्नीस सौ तिरानबे को जॉन कैंडी अपने कमरे में मरा हुआ मिला। दिल का दौरा पड़ने से इसकी मौत हुई थी। जॉन कैंडी इस समय बस तिरालीस साल का था। जब ये मरा तो ये अपने कमरे में बिल्कुल अकेला था। कैंडी ने अपने एक दोस्त माइकल ओडोनग्यू को भी स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए दी थी, क्योंकि ये चाहता था कि माइकल भी इस फिल्म में कोई रोल करे। 8 नवंबर उन्नीस सौ तिरानबे को माइकल की भी मौत हो जाती है। इसकी मौत की वजह ब्रेन हैमरेज थी। माइकल की उम्र इस समय चौवन साल थी। तो अब तक स्टूडियो का उत्साह काफ़ी ज़्यादा ठंडा पड़ चुका था और फिल्म को कुछ सालों के लिए ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। फिर आता है साल उन्नीस सौ सत्तानबे और इस फिल्म को बनाने की बातें फिर से सामने आने लगी। इस बार अटुक का रोल क्रिस फार्ले नाम के एक एक्टर को ऑफर किया गया था। तो फार्ले ने जब ये स्क्रिप्ट पढ़ी तो फ़ौरन इसे करने के लिए राजी हो गया, क्योंकि उसे पता था कि जॉन बेलूसी कभी इस रोल को करने वाले थे। ये जॉन बेलूसी का फ़ैन था और इसके लिए ये बहुत ज़्यादा उत्साहित था, क्योंकि इसको लगता था कि जिस रोल को जॉन बेलूसी करने से रह गए उसे करना इसके लिए एक सम्मान की बात होगी। लेकिन फार्ले को भी ड्रग्स और शराब की बहुत ज़्यादा गहरी आदत थी। 18 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानबे की रात इसने बहुत ज़्यादा ड्रग्स ले रखी थी और रात के दो बजे से दिल का दौरा पड़ गया। यह फर्श पर नीचे गिर गया था और बीतने वाले हर मिनट के साथ ये मौत की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। जब इसे दिल का दौरा पड़ा तो इसके कमरे में इसके साथ एक महिला और मौजूद थी, लेकिन इस महिला का बर्ताव बहुत ही ज़्यादा अजीब था। जब इसे दिल का दौरा पड़ा तो इसने महिला से मदद बुलाने के लिए कहा, लेकिन महिला ने कुछ भी नहीं किया, वो बस चुपचाप बैठी रही। क्रिस फार्ले उससे फ़ोन करने की मिन्नतें कर रहा था और ये महिला भी जानती थी कि ये मर जाएगा, फिर भी उसने कोई हरकत नहीं की और आखिरकार हार्ट अटैक की वजह से क्रिस फार्ले की भी मौत हो जाती है। अगले दिन ऑटोप्सी में मौत की वजह हीरोइन और कोकेन की बहुत ज़्यादा मात्रा होना सामने आया था। क्रिस फार्ले की उम्र इस समय तैंतीस साल थी, उतनी ही जितनी जॉन बेलूसी की मौत के समय उनकी थी।
लेकिन ये जो महिला मौजूद थी, जब इससे पूछा गया कि तुमको एक फ़ोन ही तो करना था, तुमने एक फ़ोन भी क्यों नहीं किया, तो इसने एक अजीब बात बताई। इसने कहा कि इसको ऐसा लग रहा था जैसे कोई इसे फ़ोन करने से रोक रहा हो और इसे ऐसा लग रहा था कि अगर इसने कुछ भी करने की कोशिश की तो इसके साथ कुछ बहुत बुरा हो सकता है। तो जॉन कैंडी की तरह क्रिस फार्ले ने भी अपने एक दोस्त फिल हार्टमैन को ये स्क्रिप्ट पढ़ने के लिए दी थी। ये दोनों पुराने दोस्त थे और फार्ले चाहता था कि हार्टमैन इस फिल्म के विलन का रोल करे। फार्ले को लगता था कि फिल हार्टमैन इस विलन के रोल के लिए बिल्कुल परफेक्ट था। क्रिस फार्ले की मौत के पाँच महीने बाद ही हार्टमैन का अंत भी इसके सामने आ जाता है। फिल हार्टमैन का अपनी बीवी से आया दिन झगड़ा होता रहता था क्योंकि इसकी बीवी ब्रिन हार्टमैन को ड्रग्स की गहरी आदत थी और फिल चाहता था कि उसकी बीवी ड्रग्स लेना छोड़ दे। उन्नीस सौ अट्ठानबे की एक रात इन दोनों का झगड़ा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, लेकिन हार्टमैन को नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है। झगड़े के बाद ये सोने चला गया और इसकी बीवी ड्राइंग रूम में बैठी रही। रात के तीन बजे चुपचाप उठती है। इसने फिर बंदूक निकाली और ये बेडरूम में गई। फिल सो रहा था। ब्रिन ने नज़दीक से तीन गोलियां फिल को मारी और नींद में ही फिल की मौत हो गई। दो गोलियां सर पर और एक गोली सीने पर मारी गई थी। इसके बाद ब्रिन यहाँ से निकलकर एक दोस्त के घर गई और उसे सब कुछ बता दिया। तो अब दोस्त को यकीन नहीं हुआ। ये दोनों ब्रिन के घर वापस आए। जब ये वापस यहाँ पर आए तो इसने देखा कि जो भी ब्रिन बता रही थी वो सब कुछ बिल्कुल सच था। इस सारे समय ब्रिन बस यही बड़बड़ाती रही कि मैं मारना नहीं चाहती थी, लेकिन उसने मुझे फिल को मारने के लिए मजबूर किया। मैं नहीं जानती कि मैंने ये क्यों किया। पुलिस को बुलाया गया और पुलिस के आने से पहले ही ब्रिन ने खुद को एक कमरे में बंद कर लिया और खुद को भी गोली मार ली। अब जब इतनी मौतें हो चुकी थी तो स्टूडियो को भी लगने लगा कि इस स्क्रिप्ट से शायद कोई काली ताकत जुड़ी हुई है। तो उन्होंने इस फिल्म को बंद करने का और इस स्क्रिप्ट को बंद करके सुरक्षित रख देने का फैसला किया। अब हॉलीवुड में ड्रग्स का इस्तेमाल कोई नई बात नहीं है और ड्रग्स के ओवरडोज की वजह से तमाम एक्टरों के मरने की खबरें भी आती रही हैं। लेकिन इस केस में उन लोगों का व्यवहार अजीब नज़र आता है जिनकी वजह से मौतें हुई, जैसे जॉन बिलूसी के केस में कैथी स्मिथ का, किनिसन की मौत में ट्रक ड्राइवर का, फिल हार्टमैन की बीवी का और क्रिस फार्ले के साथ जो महिला मौजूद थी मौत में तो उसका कोई हाथ नहीं था, लेकिन इसका व्यवहार भी काफ़ी ज़्यादा अजीब था। जॉन कैंडी और माइकल ओडोनग्यू की मौत अकेले में हुई तो उनके बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती है कि उनकी मौत के समय उनके साथ कोई अजीब घटना हुई थी या नहीं हुई थी। लेकिन इस स्क्रिप्ट ने इन एक्टर्स की जान क्यों ली, इसका जवाब कभी सामने नहीं आ पाया। ऐसा ही एक केस हमारे सामने आता है ग्लूमी संडे गाने का।
इस गाने को बिली हॉलिडे नाम की एक सिंगर ने 1941 में गाया था। लेकिन जब ये गाना रिलीज़ हुआ तो इसे ज़्यादा बार सुनने वाले लोग आत्महत्या करने लगे। सौ से ज़्यादा ऐसे मामले सामने आए जिनमें इस गाने को सुनने वाले लोगों ने आत्महत्या करी थी। इस गाने को रेडियो स्टेशनों से बैन कर दिया गया। पहले जब इस गाने का नाम आत्महत्या के मामलों से जुड़ा तो लोगों ने इसे महज एक बकवास माना। फिर आगे आने वाले सालों में कई मनोचिकित्सक सामने आए जिन्होंने बताया कि इस गाने के संगीत में कुछ ऐसी चीज़ें थी जो इंसानी दिमाग पर बुरा असर डालती थी। किसी ने इनको गाने में जानबूझकर नहीं रखा था, ये बस संयोग से आ गई थी। और अगर कोई इंसान दिमागी तौर पर परेशान हो तो ये संगीत उसे आत्महत्या करने के लिए उकसा सकता है। खैर, अटुक फ़िल्म की बात करें तो ये लगता है कि अगर अटुक फ़िल्म बनती तो एक हिट हो सकती थी। बॉलीवुड में ऐसी फ़िल्में बनी भी हैं। अटुक नावल लिखे जाने से पहले ही 1955 में बनी फ़िल्म श्री 420 की कहानी इस मूल उपन्यास से काफ़ी ज़्यादा मेल खाती है। इसके अलावा ये जो फ़िल्म की स्क्रिप्ट लिखी गई थी, इससे जब जब फूल खिले और राजा हिंदुस्तानी फ़िल्में काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती हैं। तो श्री 420 और राजा हिंदुस्तानी जब जब फूल खिले, सारी फ़िल्में बड़ी हिट थी। इसलिए लगता है कि अटुक अगर बनती तो वो भी एक बड़ी हिट हो सकती थी। खैर, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद है आपको पसंद आई हो। फिर मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में नई कहानी के साथ।